तो हलो गाईज फिससे एक नाए वीडियो में सुथखते आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हो iPhone में आप बैक बटन इनेबल कैसे कर सकते हो जैसे कि आप कुछ भी चीज ओपन करते हो तो उसमें आपको जैसे कि इस तरह से जाने होता है तो आप इसमें बेक बटन इनेबल कर सकते हो इस तरह से जैसे कि आप यहाँ पर देख पादो तो गाइज आपके पास कौन सा भी आईफोन हो 11, 12, 13, 14, 15 सब में यह वरक करने वाला है और चैनल पर पहली बार हो तो फ्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज गाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना साथ में और नोटिपिकेशन को ओल पर सेट कर लेना ताकि हर वीडियो के आपको नोटिपिकेशन मिल स और आपको यहां पर इस तरह से इसको क्लिक कर दे रहा है उसके बाद में आपको बहुत सारी यहां पर फीचर्स वगदा देखने को मिल जाएके उसके बाद में आपको नीचे आना है और यहां पर आपको side button का option देखने को मिल जागा है guys यह आप यहाँ पर देख पा लिए हो ठीक है मैंने क्या side button enable कर रखा है ठीक है तो आप यहाँ पर आपको देख सकते हो side button ठीक है यह आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको जो यह enable confirm with switch control ठीक है तो यहाँ पर जैसे कि नीचे green देखने को मिल जाएगा क्योंकि मैंने enable कर रखा है इसलिए मैं को green नहीं देख रहा है आपको simple कुछ नहीं करना जैसे green आपको दिखेगा उसके पर आपको कलिक कर देना इस तरह से इस तरह साब करोगे आपका side button guys enable हो जाएगा पिर आप जैसे कि side button से यह पर इस तरह से आप हो जाएगा कोई साथ भी आइफोन हो गाईज अगरे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्रीज लाइक से सब्सक्राइब कर देना तो लोग आज मिलेंगे नेक्स फिलिए में जो तुझे हिंजे बात बंदे मात्रम